हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. चार जून को रिजल्ट आते हैं, ये ऑलमोस्ट तय हो गया था कि nda alliance की सरकार बनने जा रही है और पीएम मोदी अपने तीसरे टर्म को रिपीट करेंगे। लेकिन जैसे ही ये Lok Sabha चुनाव के रिजल्ट आते हैं, ये BJP के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक लेके आता है, क्योंकि BJP को उम्मीद था कि वो अपने ही दम पे कंप्लीट मेजोरिटी लाएंगे, यानी कि 272 सीट्स लाएंगे, लेकिन होता ठीक इसके विपरीत है। और उसके बाद ऑलमोस्ट सभी पॉलिटिकल पार्टीज के कुछ अपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज होते हैं जहां से उनको ये उम्मीद होता है कि वो वहां से नहीं हारेंगे। ऐसा ही कुछ अयोध्या था BJP के केस में, लेकिन होता ठीक इसके विपरीत है। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि एग्जैक्टली ऐसा क्या हुआ कि अयोध्या में BJP की हार हो जाती है। भले ये कंप्लीट तरीके से एक पॉलिटिकल टॉपिक है, लेकिन हमें फिर भी कोशिश करना चाहिए कि हम बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रहें और समझें, और साथ में हमें भारत के डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को भी अप्रिशिएट करना चाहिए, जहां पे हमें हर पांच साल में मौका मिलता है कि हम सरकार को अपनी नाराजगी या अपनी खुशी जताएं। और ये भी इंपॉर्टेंट होता है एक रूलिंग गवर्नमेंट या एक ऑपोजिशन के लिए कि वो ये ना भूले कि इस देश में जो सबसे सुप्रीम है वो यहाँ की जनता है। अगर बात किया जाए अयोध्या का, तो हम सभी को पता है कि अयोध्या में एक बहुत ही भव्य राम मंदिर बन, बनाया जा रहा है, जिसके बारे में कहीं ना कहीं जो पॉलिटिकल बेनिफिट है वो BJP को मिलता या मिलने वाला था, इस चीज से ऑलमोस्ट कोई भी इनकार नहीं कर सकता है। और जिस तरीके से मीडिया में इस चीज को दिखाया गया था, तो इससे भी ऐसा लग रहा था कि BJP को इसका काफी बेनिफिट पहुंचेगा, लेकिन ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही कह रहा था। तो यहां से भी हमें एक चीज समझ में आता है कि जो हर वक्त मीडिया में दिखाया जाता है या बताया जाता है, वो जरूरी नहीं है कि वो कॉमन सिविलियंस या कॉमन जनता का सेंटीमेंट को दिखाए। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें अयोध्या के बारे में, तो वहां पे BJP को रिप्रेजेंट कर रहे थे लल्लू सिंह और समाजवादी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे थे अवधेश प्रसाद, जिसमें लल्लू सिंह की डिफीट हो जाती है और लगभग कुछ डिफीट का मार्जिन पचपन हजार के आसपास रहता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि कहीं पे भी अगर कंस्ट्रक्शन होता है तो सरकार को जमीन एक्वायर करना पड़ता है। ठीक वैसा ही देखने को मिल रहा था राम मंदिर के कंस्ट्रक्शन में कि सरकार को खूब सारे जमीन को परचेस करना था। लेकिन अगर हम भारत की बात करें तो यहाँ पे अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं जिनके पास खुद के अपनी जमीन नहीं है और वो कुछ एरिया में काफी लंबे सालों से रहते हुए आ रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि अगर आप किसी एरिया से भले वहां पे लोग इलीगल तरीके से रह रहे हैं और अगर आपको किसी भी कारण से अगर आपको अगर आपको उनको हटाना है तो प्रॉपर कॉम्पनसेशन देना बनता है। लेकिन जिस तरीके से लोगों को हटाया गया था जमीनों से, उनको कॉम्पनसेशन नहीं मिला। और उसके बाद जिनके खुद के भी जमीन थे उनके बारे में भी ये कहा जा रहा कि उनको भी अच्छे से कॉम्पनसेशन नहीं मिला। वहीं पे जब इस हार के बाद कारण ढूंढने का प्रयास किया गया तो जो वहां के कॉमन सिविलियंस हैं उनका ये कहना है कि जो मंदिर बन रहा वो मोस्टली आउटसाइडर्स के लिए बन रहा और कोई भी सिर्फ किसी रिलीजियस प्लेस के कारण वो सर्वाइव नहीं कर सकता। कहने का मतलब है कि रिलीजन का इंपॉर्टेंस एक अपना अलग होता है और आपको जिंदगी जीने के लिए आपको रोजगार चाहिए, आपको घर चाहिए, जो कि एक कंप्लीट तरीके से मिसिंग था। अगर कोई फैमिली किसी जगह पे रह रहे हैं और अगर आप उनको वहां से डिस्प्लेस करते हैं तो कहीं ना कहीं जो उनका रोजगार है वो भी चला जाता है। तो जो प्रोमिसेस किए गए थे सरकार के द्वारा उन सब डिस्प्लेस लोगों को कि आपको रोजगार मिलेगा या एटलीस्ट आपको कुछ ना कुछ एक व्यवस्था करके दिया जाएगा जिससे कि आप अपनी जिंदगी को जी सकें, वो सारे चीज या वो सारे प्रोमिसेस को सरकार के द्वारा फुलफिल नहीं किया गया था। और इन सब बातों को बहुत हद तक जो BJP के सपोर्टर्स हैं वो भी ग्राउंड पे मानते हैं। अब ये सारे चीज अगर आप आर्टिकल्स में पढ़ेंगे तो शायद आप इस चीज से अग्री करें या डिसअग्री करें, वो आपकी मर्जी है, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी होता है वो कंप्लीट तरीके से कितनी बार होता है कि मीडिया में उसे ढंग से रिपोर्ट नहीं किया जाता है या बहुत ही सिलेक्टेड तरीके से रिपोर्टिंग की जाती है। और उसके बाद अगर ओवरऑल UP की बात की जाए तो नंबर ऑफ ओकेजन्स में ऐसे हुए कि क्वेश्चन पेपर लीक हुआ और ढंग से कोई अकाउंटेबिलिटी भी सेट नहीं हुआ। और उसके बाद जो सरकार के द्वारा एक अग्निवीर स्कीम लाया गया जहां पे लगभग कुछ चार सालों का जो यंगस्टर्स हैं उनको रोजगार दी जाएगी, तो इससे भी लोग काफी खफा थे, क्योंकि अगर आप इक्कीस साल में रिटायर कर जाते हैं तो उस, उसके बाद आपके पास करने के लिए कुछ रह नहीं जाता है। और जिस तरीके से जो लीडर्स का जो लाइफ स्टाइल होता है उसको देख के लोग फिर कंपेयर करते हैं और उसके बाद जो नाराजगी होती है वो और भी बढ़ के आती है सरकार के खिलाफ। और साथ में कितनी बार ऐसा देखा गया है कि जब किसी पॉलिटिकल पार्टी को एब्सोल्यूट मेजोरिटी मिलता है तो वो कहीं ना कहीं फिर डिस्कशन या एक जो नॉर्मल स्ट्रक्चर होता है कंसल्ट करने का या लोगों से बात करने का या किसी भी प्लान को इंट्रोड्यूस करने के पहले डिबेट का, ये सारे चीज मिसिंग होते हैं। BJP के द्वारा स्लोगन दिया गया था कि अब की बार चार सौ पार। इस स्लोगन के बाद जो लल्लू सिंह है यानी कि जो अयोध्या से हारे हैं BJP के कैंडिडेट, उनका ये कहना था कि भारत को एक नया संविधान का जरूरत है। कहने का मतलब है कि अगर आप जो हमारा संविधान है अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो हमारा संविधान बनाया गया ये कितना बेहतरीन संविधान बनाया गया है। और जब कोई पॉलिटिशियन यहाँ के कहता है कि हमें एक नया संविधान चाहिए तो वो कहीं ना कहीं एक सस्पिशन क्रिएट करता है और लोगों को कहीं ना कहीं वो डराता है। तो ये सारे चीज जो थे वो कहीं ना कहीं BJP के अगेंस्ट गए और खास करके UP में। उसके बाद अगर बात की जाए नंबर ऑफ सीट्स की, तो कितनी बार ऐसा भी देखा गया है कि जब आप कोalition में होते हैं तो ये आपकी मजबूरी बन जाती है कि आप अपने पॉलिटिकल पार्टनर से कंसल्ट करें और उनके हिसाब से काम करें। खैर अभी नई सरकार का फॉर्मेशन तो नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा एज पर मीडिया रिपोर्ट आ रहा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको पता है कि भारत के जो मिडिल क्लास फैमिलीज है वो काफी खफा हैं भारत के अग्निवीर स्कीम से। तो यहाँ पे भी हमें समझ में आता है कि कितनी बार एब्सोल्यूट मेजोरिटी अच्छी बात होती है और कितनी बार एब्सोल्यूट मेजोरिटी सरकार को कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस भी देती है। हालांकि इन सब कारणों के अलावा भी बहुत सारे और भी पॉलिटिकल कारण रहे, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन या और भी कास्ट को मद्देनजर रखते हुए, लेकिन वो सारे टॉपिक काफी पॉलिटिकल हो जाते हैं। एज एन ऑब्जर्वर हमारे लिए जरूरी होता है कि हम उन्हीं सब टॉपिक्स के ऊपर बात करें जो कि बेहद जरूरी होता है एक गुड गवर्नेंस के लिए। और कहीं ना कहीं रूलिंग पार्टी या ऑपोजिशन को ये, ये याद रखना चाहिए कि वो एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर में रह रहे हैं जहां पे हर पांच साल के बाद यहाँ के कॉमन सिविलियंस को ये मौका मिलता है कि वो सरकार के खिलाफ या उनके पक्ष में वोट करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.